हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब और आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं इलेक्ट्रिक डाइपोल के उस हिस्से को जिसका नाम है कि जब हम इलेक्ट्रिक डाइपोल को एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में डालेंगे तो उस पर टॉर्क कितना लगेगा। इसके प्रीवियस लेक्चर्स में हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल के बहुत सारी चीजों को समझ लिया, इंट्रोडक्शन को समझ लिया, इलेक्ट्रिक डाइपोल के टर्म्स को समझ लिया, इलेक्ट्रिक डाइपोल के लिए एक्सियल पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, पोटेंशियल कितनी होगी, उसके बाद इलेक्ट्रिक डाइपोल के इक्वेटोरियल पॉइंट पर पोटेंशियल कितना होगा और इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होगी। फिर उसके बाद हमने समझा कि इलेक्ट्रिक डाइपोल के लिए at any point electric potential कितना होगा। इतना समझने के बाद इस लेक्चर में हम समझेंगे कि इलेक्ट्रिक डाइपोल को जब हम यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में डाल देते हैं तो कितना उस पर टॉर्क लगेगा, उसका फॉर्मूला क्या है। फिर उसको समझने के बाद कुछ क्वेश्चंस करेंगे जो सीधा सीधी आपके टेक्स्ट बुक एनसीईआरटी से है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना वक्त जाया किए। इलेक्ट्रिक डाइपोल हम समझ रहे हैं, torque on electric dipole placed in uniform electric field. तो नेक्स्ट, तो यहां आप देख सकते हैं हमारे पास एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, ई वेक्टर, ई वेक्टर एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है ई वेक्टर, और इस ई वेक्टर के अंदर एक इलेक्ट्रिक डाइपोल रखा हुआ है। इस इलेक्ट्रिक डाइपोल पर फोर्स लगेगा, इसके इंडिविजुअल चार्जेस पर फोर्स लगेगा। इंडिविजुअल चार्जेस पर क्यों फोर्स लगेगा? क्योंकि ये इंडिविजुअल चार्जेस का ही बना हुआ एक सिस्टम है जिसे हम क्या कह रहे हैं, डाइपोल कह रहे हैं। और फोर्स कितना लगेगा, तो फोर्स के बारे में हमने पढ़ा है इसी चैप्टर में कि इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला हमने पढ़ा है force experience by test charge. ये हमने पढ़ा है इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में कि electric field is equal to force experience by test charge. तो force experience by test charge है अगर, तो एफ की अगर हम बात करें तो एफ क्या हो जाएगा, क्यू ई। तो फोर्स का फॉर्मूला क्या आ जाएगा, क्यू ई। फोर्स का फॉर्मूला क्या आ जाएगा, क्यू ई। अब जब फोर्स का फॉर्मूला क्यू ई आ जाएगा, ठीक है, तो फोर्स का फॉर्मूला जब क्यू ई आ जाएगा तो हम इसे यहां अप्लाई कर देते हैं। अब ध्यान से देखिए, चूंकि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है तो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड का मतलब क्या होता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा है, इलेक्ट्रिक फील्ड है कांस्टेंट, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड है कांस्टेंट, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट है तो ई कांस्टेंट हो गया। अब ई जब कांस्टेंट है, दोनों चार्ज के लिए ई सेम है, तो चार्ज भी दोनों का सेम ही है, मैग्नीट्यूड दोनों का सेम ही है, क्योंकि डाइपोल का डेफिनेशन ही यही है कि इलेक्ट्रिक डाइपोल उसे कहते हैं जिसमें equal and equal and equal and opposite charge, तो मैग्नीट्यूड सेम है तो दोनों का क्यू भी सेम, दोनों के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड भी सेम है, तो दोनों का फोर्स भी, दोनों पर जो फोर्स एक्सपीरियंस होगा वो भी क्या होगा, सेम होगा। तो इस पर फोर्स लगेगा कुछ इस तरफ, F is equal to कितना हो जाएगा, क्यू ई, और इधर फोर्स लगेगा, इधर भी फोर्स लगेगा, F is equal to क्या हो जाएगा, क्यू ई, ठीक है। अब दोनों पर फोर्स सेम है लेकिन डायरेक्शन अपोजिट है। अब जब डायरेक्शन अपोजिट है तो ये क्या बना रहा है, इसे कहते हैं हम लोग कपल ऑफ फोर्स या moment of force. Moment of force या कपल ऑफ फोर्स कहने का मतलब क्या है, आप इस, इससे समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि इसे मैंने ऐसे पकड़ के इधर ऐसे, ठीक है, अब मैं इसे इधर भी खींच रहा हूं और इधर भी खींच रहा हूं, इस हाथ से इधर भी खींच रहा हूं और इस सिंगल उंगली से इसे इधर भी खींच रहा हूं। अब मैं इधर भी फोर्स लगा रहा हूं, इधर भी फोर्स लगा रहा हूं, लेकिन ये मूव नहीं कर रहा है। क्यों नहीं मूव कर रहा है? क्योंकि इस फोर्स का लाइन ये है और इस फोर्स का लाइन ये, तो दोनों फोर्स का लाइन आप देखो ध्यान से एकदम एक लाइन पर आ रहा है, जिसे कहते हैं लाइन ऑफ फोर्स। तो दोनों फोर्स का लाइन ऑफ फोर्स एक ही पर है, है ना। तो इस केस में कोई रोटेशनल इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि दोनों फोर्स के लाइन ऑफ फोर्स सेम है। लेकिन अगर मान लीजिए कि मैं इसे इस एंड पर फोर्स लगाऊं और इस एंड पर फोर्स लगाऊं, अब आप ध्यान सक-, ध्यान से देख सकते हो कि ये लाइन ऑफ फोर्स इसका इधर है, इस फोर्स का लाइन ऑफ फोर्स इधर है और दोनों के बीच में ये परपेंडिकुलर दूरी है। तो अब क्या होगा, अब जैसे ही मैं फोर्स लगाऊंगा तो ये घूमने लगेगा, ये रोटेट होने लगेगा। तो it means कि अगर कपल ऑफ फोर्स एग्जर्ट हो किसी बॉडी पर और उनका लाइन ऑफ फोर्स सेम नहीं हो, मतलब दोनों के बीच में, दोनों के लाइन ऑफ फोर्स के बीच में एक परपेंडिकुलर दूरी हो, तो उस फोर्स की वजह से टर्निंग इफेक्ट देखने को मिलता है। उस फोर्स की वजह से क्या देखने को मिलेगा, टर्निंग इफेक्ट देखने को मिलेगा। और उसी टर्निंग इफेक्ट ऑफ फोर्स को हम क्या कहते हैं, टॉर्क। तो टॉर्क बेसिकली क्या है और कब एग्जिस्ट करेगा, यह बात समझ में आ गई कि दो फोर्सेस होने चाहिए, उस दो फोर्सेस का लाइन ऑफ फोर्स क्या होना चाहिए, डिफरेंट होना चाहिए, दोनों के लाइन ऑफ फोर्स के बीच में एक परपेंडिकुलर दूरी होनी चाहिए। अब वो परपेंडिकुलर दूरी अगर उस दोनों लाइन ऑफ फोर्स के बीच में होगी तो वो उससे टर्निंग इफेक्ट पैदा करेगा और उस कपल ऑफ फोर्स का हम नाम क्या डाल देंगे, टॉर्क। तो यहां पर कुछ वैसा ही सीन है, एक फोर्स इधर जा रहा है, एक फोर्स इधर जा रहा है। तो इस फोर्स को अगर मैं पीछे प्रोड्यूस करूं तो ये लाइन ऑफ फोर्स इसका इधर है, इस फोर्स का लाइन ऑफ फोर्स इधर है। तो ध्यान से देख सकते हैं दोनों फोर्स के बीच में एक परपेंडिकुलर दूरी है। तो इसको हमने ड्रॉ कर दिया, ये परपेंडिकुलर दूरी है और इसका नाम हमने दे दिया डी। चूंकि हमने डाइपोल में अब तक टू ए पढ़ा है कि दो चार्ज के बीच की दूरी टू ए है, तो यहाँ टू ए ही मान लेते हैं, ठीक है। ये परपेंडिकुलर दूरी हो गई डी और ये हो गया टू ए। अब टॉर्क का फॉर्मूला क्या होगा सर? तो टॉर्क का फॉर्मूला एकदम आसान सा है, क्योंकि ये कपल ऑफ फोर्स से ही बना है, तो टॉर्क का फॉर्मूला भी यही होगा कि फोर्स, कोई भी फोर्स ले लो आप, कोई भी फोर्स दोनों में से, क्योंकि दोनों ही फोर्स सेम है, तो कोई भी फोर्स ले लो इनटू मल्टीप्लाई कर दो किससे, perpendicular distance between the forces, perpendicular distance between the forces, perpendicular distance between the forces, दोनों फोर्स के बीच में जो भी परपेंडिकुलर दूरी हो उसे ले लो। तो फोर्स इनटू क्या हो जाएगा, perpendicular distance between the forces. तो टॉर्क आ गया ये। अब यहां पर इस वैल्यूज को पुट कर देंगे तो हमें टॉर्क का फॉर्मूला मिल जाएगा। टॉर्क का फॉर्मूला क्या होगा, ध्यान से देखिए, टॉर्क का सिंबल होता है टाउ।
ठीक है, टॉर्क का सिंबल क्या होता है? टाउ। फोर्स को बिटवीन the forces, तो टाउ का सिंबल क्या होगा? टाउ का सिंबल होता है, टॉर्क का सिंबल क्या होता है? टाउ। टॉर्क का सिंबल होता है टाउ। फोर्स हम कोई भी ले सकते हैं, दोनों, दोनों का ही मैग्नीट्यूड सेम है, तो फोर्स आप कोई भी ले सकते हो। तो फोर्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? क्यू ई, हमने कोई भी फोर्स ले लिया, इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अब दोनों के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमने यहाँ निकाल रखी है, क्या है? डी। ठीक है, दोनों के बीच की परपेंडिकुलर दूरी क्या है? डी। तो ध्यान से देखिए, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। ध्यान से अगर आप देखें, ठीक है, ये अगर जोड़ दे या यहाँ परपेंडिकुलर डाल दे तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। इस राइट एंगल ट्रायंगल में ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पैरेलल है, ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा। अब हमें क्या निकालना है, इस डी की वैल्यू को फाइंड करना है। तो डी की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो इस ट्रायंगल में हम लगा देंगे साइन थीटा। तो साइन थीटा अगर लगाएँगे तो P upon H perpendicular upon hypotenuse. तो हाइपोटेनस कितना है? टू ए, टू ए, और परपेंडिकुलर क्या है? तो डी साइन थीटा। तो डी की वैल्यू क्या लिख सकते हैं, यहां पर परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है? डी। तो टाउ इज इक्वल टू क्या लिखा जा सकता है? क्यू ई, और डी के जगह क्या लिखा जा सकता है? तो डी के जगह लिखा जा सकता है टू ए साइन थीटा। बिल्कुल लिख दीजिए टू ए साइन थीटा। अब ध्यान से आप देखें तो कुछ चीजें आपको फील होने लगी होंगी कि क्यू ई, ई को अलग लिखो और क्यू इंटू टू ए को एक साथ लिखो और फिर लिख दो साइन थीटा, तो आपको एक चीज फील होगी कि यहां पर क्यू इंटू टू ए ये तो डाइपोल मोमेंट का फॉर्मूला है, और इस क्यू इंटू टू ए की जगह हम क्या डाल देंगे? पी। तो टाउ की वैल्यू क्या हो जाएगी? Tau is equal to E into P sine theta. तो इसे प्रॉपर तरीके से अगर लिखे तो टाउ का फॉर्मूला हमें मिला पी ई साइन थीटा। और इसी फॉर्मूला को अगर हम वेक्टर फॉर्म में लिखें, ठीक है, क्या मिला हमें? P E sine theta. इसी फॉर्मूला को अगर हम वेक्टर फॉर्म में लिखें तो वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो वेक्टर फॉर्म में लिखाएगा कुछ इस तरह। वेक्टर फॉर्म में लिखे तो वेक्टर फॉर्म में आएगा tau is equal to P E sine theta. ये तो अभी हमने लिख लिया tau is equal to P E sine theta, लेकिन वेक्टर फॉर्म में कैसे लिखाएगा? तो वेक्टर फॉर्म में लिखाएगा in vector form, in vector form tau vector is equal to P vector cross E vector. Tau vector is equal to P vector cross E vector. बात समझ में आ रही है? ये टॉर्क का फॉर्मूला आ गया। अब टॉर्क का एसआई यूनिट क्या होगा? तो एसआई यूनिट ऑफ टॉर्क वही होगा जो इसके स्टार्टिंग फॉर्मूला से हमने निकाला है। एसआई यूनिट ऑफ टॉर्क हो जाएगा, टॉर्क का फॉर्मूला क्या था? टॉर्क का फॉर्मूला था फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। ठीक है, टाउ का फॉर्मूला क्या था? फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो फोर्स क्या है? न्यूटन, और डिस्टेंस क्या है? मीटर। तो टॉर्क का एसआई यूनिट क्या हो जाएगा? Newton metre. टॉर्क का एसआई यूनिट क्या हो जाएगा? Newton metre. बात समझ में आ रही है? तो यहां के बाद अब हम समझेंगे एक क्वेश्चन जो हमारे एनसीईआरटी बुक से है, एग्जाम्पल से, एक्सरसाइज से। तो देखिए किस तरह से वो बनेगा।
चलिए देखिए, तो ये सॉल्यूशन हम यहाँ पर कर रहे हैं। एनसीईआरटी का एक्सरसाइज का एकदम आसान सा सवाल है, बेहतरीन सवाल, अच्छा सवाल, सिंपली फॉर्मूला बेस्ड है। क्या है इसमें, तो क्या क्या दिया हुआ है, तो एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है जिसका डाइपोल मोमेंट कितना है, four into ten to the power minus nine coulomb metre. तो डाइपोल मोमेंट हमें दिया हुआ है, तो हमने सबसे पहले लिख लिया गिवन क्या क्या है, तो हमें दिया गया है, हमें दिया गया है डाइपोल मोमेंट, तो P की, P की वैल्यू दी गई है four into ten to the power minus nine coulomb, ठीक है, वो एक्चुअली में ten to the power minus nine है, ठीक है, नाइन कुलम मीटर। P दिया हुआ है, थीटा दिया हुआ है, थीटा कितना है थर्टी डिग्री, थीटा की वैल्यू भी दी, दी गई है thirty degree with the direction of a uniform electric field of magnitude कितना है, तो five into ten to the power electric field की वैल्यू, इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू कितना दिया five into ten to the power five four newton coulomb inverse, ठीक है, ये 104 नहीं है, ये टेन टू the power four है, ठीक है, ये टेन टू the power four है और ये ten to the power minus nine है, ठीक है, ten to the power minus nine और ten to the power four newton coulomb inverse, ठीक है। आपसे पूछा गया calculate the magnitude of torque, तो टॉर्क अभी जस्ट हमने पढ़ा है, टॉर्क का फॉर्मूला है उस पर बैठा दो, टाउ is equal to क्या हमने पढ़ा पी ई साइन थीटा, तो P E sine theta, P कितना है four into ten to the power nine, four into ten to the power nine, ठीक है, minus nine into electric field की वैल्यू क्या है five into ten to the power four, five into ten to the power four, ठीक है, और थीटा कितना है, तो थीटा है थर्टी डिग्री, तो कितना हो जाएगा साइन थर्टी डिग्री, ठीक है, साइन थर्टी डिग्री, साइन कितना थर्टी डिग्री, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, साइन थर्टी डिग्री है तो आप मल्टीप्लाई कर दो, क्या है इसमें कितना हो जाएगा ये फाइव फोर जो twenty into ten to the power minus nine plus four into sine theta कितना होता है one upon two, sine thirty degree की वैल्यू कितनी वन अपॉन टू। अब देखो यहाँ टू से टेन ट्वेंटी डिचिक डिचिक कितना आ गया टेन, तो ये कितना हो गया ten to the power minus one minus nine plus four, तो कितना आ गया ये फोर, तो ten to the power minus four, ठीक है, न्यूटन मीटर, ठीक है। टॉर्क का ऐसा यूनिट क्या होगा न्यूटन मीटर, ठीक है, टॉर्क का ऐसा यूनिट क्या होगा न्यूटन मीटर। क्यों न्यूटन मीटर होगा, क्योंकि टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस है तो फोर्स का न्यूटन और परपेंडिकुलर डिस्टेंस का क्या होता है मीटर, तो टाउ की वैल्यू क्या आ गई न्यूटन मीटर। बात समझ में आ रही है? तो बेहतरीन अंदाज में आपको यहां तक समझ में आ गया होगा। तो फटाक से इसका स्क्रीनशॉट लो, नोट करो, पॉज करो, जो भी करना है कर लीजिए आप।